आजकल स्कूल कॉलेज से ही पैचअप ब्रेकअप शुरू हो गए हैं और ब्रेकअप के बाद डिप्रेशन भी होने लगता है। इस डिप्रेशन को कैसे टैकल कर सकते हैं?
वही जो हमने शुरुआत में बताया था कि कॉलेज के समय में आप कह रहे हैं, स्कूल के समय में ब्रेकअप हो जाते हैं, आज का यूथ भाग जाता है रिश्तों से, क्योंकि प्रेशर नहीं झेल पाता। हमें ये लगता है कि और प्रेशर झेलने के लिए हमारे अंदर विल पावर होना ज़रूरी है। दूसरी बात, समझदारी का होना भी ज़रूरी है। कच्ची उम्र में जो रिश्ते बनते हैं, इसीलिए वो टूटते हैं, क्योंकि तब कोई समझ नहीं होती, जो मुँह में आ गया बोल दिया और सामने वाला भी गुसैल है, वो भी जो मुँह में आया बोल दिया, तो अभी एक दूसरे को समझते नहीं आप, और उसी में ये रिश्ते टूटने लगते हैं। तो हमारा ख्याल है कि इसके लिए, रिश्तों के लिए आपको समय देना चाहिए और आराम से उन रिश्तों के बारे में विचार करना चाहिए। और आत्मबल आपके अंदर अगर होगा तो यकीनन आप दोनों के अंदर होना चाहिए, ना कि एक के अंदर। एक आत्मबल से परिपूर्ण है, काम चल जाएगा, लेकिन वो बात नहीं बनेगी। अगर दोनों के अंदर आत्मबल है तो हमें लगता है कि ये समस्याएं खत्म हो जाएंगी। आत्मबल, विल पावर जिसके अंदर होता है वो जल्दी से उत्तेजित नहीं होता, जल्दी से कोई फैसले ऐसे नहीं लेता। खान पान में बदलाव करना पड़ेगा, खान पान में जहर हो गया है। हमारे धर्मों में, खास करके हम हिंदू धर्म की चर्चा ज़्यादा करते हैं इसलिए क्योंकि वो पुरातन है, वैसे सभी धर्मों में लिखा है खान पान, रहन सहन, देखना और सुनना, ये सारा ज़िंदगी पे प्रभाव डालता है। खाना पीना सही होना चाहिए, उसमें जब जहर आने लगता है, जो कि नेचुरली धरती में पानी के रूप में भी जहर बाहर आने लगा है, इतनी खाद स्प्रे डली डाली जा रही है, तो ऑर्गेनिक अगर पॉसिबल हो, नहीं पॉसिबल तो खाना खाएं, अपनी तरफ से पूरा ख्याल रखें कि ऐसा खाना ना खाया जाए जो आपको उत्तेजित कर दे जल्दी से। और अपना चेकअप रेगुलरली लगातार करवाते रहिए समय समय पे, क्योंकि चेकअप से पता चलेगा कहीं हाई ब्लड प्रेशर के मरीज तो नहीं बन गए। छोटी सी उम्र में लोगों को हाई ब्लड प्रेशर होने लगता है, जिससे माथा खींचना या टेंशन हो जाना या फिर झगड़े हो जाना आम सी बात हो जाती है। तो इन बातों को ध्यान में रख के अगर आप चलेंगे तो हमें लगता है इससे बचाव हो सकता है।